हाय फ्रेंड, आज हम चना भाजी के कढ़ी बनाने वाले हैं। हमने एक प्लेट में एक पाव करीबन चना भाजी लिया है। यह भाजी ताज़ी है, इसे हम अच्छे से बारीक काट लेंगे चाकू की सहायता से। ये देखिए, हमारी चना भाजी बारीक कट चुकी है। हम इसको अब बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। इसके लिए हमें एक कढ़ाई में तेल गर्म करेंगे। तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। इसके बाद हम इस तेल में एक चम्मच राई के दाने डालेंगे। जब तक राई के दाने नहीं फूट जाते, मतलब नहीं पक जाते, तब तक हम इसमें कुछ नहीं डालेंगे। ये देखिए, राई के दाने पूरे फूट चुकी हैं। हम इसमें एक चम्मच मेथी के दाने डालेंगे, आधा चम्मच हींग और एक तेज़पत्ता डालेंगे। इसके बाद हमने जो चना भाजी को काट कर रखा था उसे डाल देंगे। डालने के बाद अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। मिक्स हो जाने के बाद इसे पकने के लिए दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद हम इस बेसन का कढ़ी का घोल बना लेंगे। दो चम्मच बेसन लिया है, एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालकर अच्छे से घोल बना लेंगे। इसमें गुठलियाँ नहीं रखने देंगे और दो कप पानी डाल देंगे। इसके बाद हम ये चने भाजी जो पकने के लिए छोड़ा था उसमें ये घोल को डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स होने के बाद हम इसमें अब स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। इसे भी अच्छे से मिलाएंगे और इसे 10 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट पूरे हो चुके हैं। हम इसे खोलेंगे। ये देखिए, हमारी चने की कढ़ी पक चुकी है। ये देखिए कितनी अच्छी पकी है हमारी चने वाली कढ़ी। ये कढ़ी बनकर एकदम रेडी है। ये देखिए, ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है। ये कढ़ी बिल्कुल बनकर एकदम रेडी है।